हेलो दोस्तों, welcome to result Guru channel. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हम रोज़ ग्यारह बजे यहाँ लाइव होते हैं बायोलॉजी के लिए, तो जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लें ताकि आज का लेक्चर हम शुरू कर सकें। यस नीलम, गुड मॉर्निंग बेटा। Banke Bihari good morning. Ayesha good morning. Good morning to all of you. जल्दी जल्दी सेशन को ज्वाइन करें ताकि आज का लेक्चर हम शुरू कर सकें। और आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग KVS में यूनिट वाइज क्वेश्चंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है कि उस उस टॉपिक से पूछे जा सकते हैं और पिछले बार पिछले कुछ एग्जाम्स में बार बार पूछे गए हैं, हम उनको यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो हमने एनिमल किंगडम लास्ट क्लास में ख़त्म किया था। आज हम किसके बारे में बात करेंगे, एक तो क्लासिफिकेशन के बारे में बात करेंगे और Plant Kingdom के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो चलो शुरू कर लेते हैं, मूव करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पे। अभी तक जिसने मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं किया है वो इस मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर ले, प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, जिसमें आपको daily free PDF thirty three hundred plus MCQs मिल जाएंगे। ठीक है, चलो तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट क्या कहता है, फर्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन कहता है हमारा प्लांट, सॉरी, चलो match the plant with the kind of life cycle it exhibit. List one में आपको दे रखा है स्पायरोगायरा, फर्न, फ्यूनेरिया और साइकस, और लिस्ट टू में आपको दे रखा है dominate dominant diploid sporophyte vascular plant with highly reduced male और फीमेल गैमेटोफाइट। आप ये देखो, ये वाले अलग है, ये लिस्ट टू अलग है, ये ऐसे है, फर्स्ट ये है इसका, सेकंड ये है, थर्ड ये है, फोर्थ ये है। तो फर्स्ट में आपको दे रखा है dominant dominant diploid sporophyte vascular plant with highly reduced male और फीमेल गैमेटोफाइट। दूसरे में आपको दे रखा है dominant haploid free living gametophyte. तीसरे में दे रखा है dominant diploid sporophyte alternating with reduced gametophyte called prothallus. और फोर्थ आपको दे रखा है dominant haploid leafy gametophyte alternating with partially dependent multicellular sporophyte. तो किस किस के बारे में बात की है, स्पायरोगायरा के, फर्न के, फ्यूनेरिया के और साइकस के। सबसे पहले अगर हम स्पायरोगायरा की बात करें तो स्पायरोगायरा क्या है एक, यस कौन बताएगा स्पायरोगायरा क्या है? एल्गी है, ग्रीन एल्गी को कहते हैं स्पायरोगायरा। बोलो ग्रीन एल्गी को कहते हैं, तो यस, तो यहाँ पे आपको स्पायरोगायरा क्या है? ग्रीन एल्गी है, ग्रीन एल्गी है। इसकी लाइफ साइकिल कैसी होती है? हेप्लॉन्टिक होती है, हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल होती है। हेप्लॉइड वाली जो स्टेज है वो क्या होती है? डोमिनेंट होती है, ठीक है। तो अब आप देखो किसमें आपको दिख रहा है कि हेप्लॉइड, डोमिनेंट हेप्लॉइड सेकंड वाले में दिख रहा है, है ना, फ्री गैमेटोफाइट। तो सेकंड का ए का जो हो गया क्या? सेकंड, ठीक है। शिवांगी कह रही है two three four one, two three four one, इसका यहाँ आंसर लिख लेते हैं टू थ्री फोर वन, ठीक है। ओके शिवांगी, गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग। चलो यस, ए होगा, सभी लोग कह रहे हैं ए होगा, ए आंसर होगा। अच्छा चलो देख लेते हैं। दूसरा फर्न की बात करें तो फर्न क्या है? टेरिडोफाइटा है। क्या है? टेरिडोफाइटा है। और टेरिडोफाइटा की लाइफ साइकिल आपको पता है कौन सी स्टेज डोमिनेंट होती है? डोमिनेंट स्टेज कौन सी होती है? डोमिनेंट, डोमिनेंट डिप्लॉइड स्टेज होती है। कौन सी वाली? स्पोरोफाइट वाली। स्पोरोफाइट और स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट दोनों स्टेजेस आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, हमने बहुत डिटेल में पढ़ा है। दीपक तनवर गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग, ठीक है। अगर फ्यूनेरिया की बात करूं तो यहां देख लो डोमिनेंट डिप्लॉइड स्पोरोफाइट कौन सा है? डोमिनेंट डिप्लॉइड स्पोरोफाइट ये रहा, ठीक है। लेकिन ये भी है, लेकिन इसमें लिखा हुआ है कि वैस्कुलर प्लांट होता है, तो ये वैस्कुलर तो नहीं है कि, कि जिसमें मेल और फीमेल गैमेटोफाइट रिड्यूस्ड हो जाते हैं, इसमें नहीं होते, ये फ्री लिविंग गैमेटोफाइट होता है। इसमें, इसमें कौन सा फ्री लिविंग रिड्यूस्ड गैमेटोफाइट होता है, जिसको फ्री लिविंग गैमेटोफाइट भी बोलते हैं, फ्री लिविंग गैमेटोफाइट भी बोलते हैं, ठीक है। और तीसरा दे रखा है साइकस, नहीं फोर दे रखा है साइकस, ये तो हो गया फ्यूनेरिया की बात रहेगी। फ्यूनेरिया कौन कहाँ से बिलोंग करता है? तो हो गया बी का क्या हो गया? बी का हो गया आपका थर्ड, ठीक है, वेरी नाइस, वेरी गुड। अब आते हैं सी पे। सी क्या है आपका? फ्यूनेरिया है। फ्यूनेरिया कौन सी क्लास से बिलोंग करता है? यस, कौन सी डिवीजन है? ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा ये मॉस प्लांट्स होते हैं ना, इनकी इनकी लाइफ साइकिल कैसी होती है? इनकी लाइफ साइकिल होती है haplodiplontic life cycle, diplontic life cycle, ठीक है, जिसमें free living, free living gametophyte होता है और स्पोरोफाइट प्रेजेंट होता है। डोमिनेंट ऑल्टरनेटिव ये क्या दे रखा है, तो थर्ड का होगा dominant haploid leafy gametophyte alternating with partially dependent multicellular sporophyte, इसमें मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, क्लियर है मैम? ये बहुत घोच पोच हो रहा है, हम्म, बहुत घोच पोच हो रहा है। चलो मैं एक एक जगह आपको लिख देती हूँ, रुको।
अब देख लो, अब क्लियर हो जाएगा। मैं तो सोच रही थी वहीं पे ही लिख देती हूँ। पहली बात किसकी की है, सबसे पहले बात किसकी की है, स्पायरोगायरा की, स्पायरोगायरा की, है ना। और स्पायरोगायरा क्या है, ये ग्रीन एल्गे है, ग्रीन एल्गे है। इसकी कौन सी स्टेज डोमिनेंट होती है, हैप्लॉइड। हैप्लॉइड स्टेज जो है वो क्या है, डोमिनेंट है। क्लियर है इतनी बात? नेक्स्ट, दूसरी किसकी बात की थी, फर्न की, फर्न की जो क्या है, टेरिडोफाइटा है, टेरिडोफाइटा है, टेरिडोफाइटा है, ये ग्रीन ग्रीन एल्गी है। इसमें जो लाइफ साइकिल होती है वो कौन सी होती है, डोमिनेंट स्टेज कौन सी होती है, इसकी डोमिनेंट स्टेज होती है डिप्लॉइड, डिप्लॉइड वाली कौन सी, स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट। हाँ हाँ करेक्ट है बेटा, करेक्ट है। With reduced free living, reduced free living gametophyte. Gametophyte छोटा होता है ना और वो फ्री लिविंग होता है, तो फ्री लिविंग गैमेटोफाइट छोटा है, लेकिन डोमिनेंट स्टेज कौन सी है, स्पोरोफाइट वाली है। किसके अंदर, स्पर्न के अंदर, फर्न के अंदर। तीसरी बात हो रही है फ्यूनेरिया की। फ्यूनेरिया कौन सी क्लास से बिलोंग करता है, ब्रायोफाइटा। डिवीजन कौन सा है, ब्रायोफाइटा। सबको विजिबल है, विजिबल हो रहा है, ठीक है। तो फुनेरिया क्या है, ब्रायोफाइटा है, और कैसी स्टेज है, हैप्लोडिप्लॉन्टिक है, हैप्लोडिप्लॉन्टिक है, जिसमें फ्री फ्री लिविंग गैमेटोफाइट होते हैं और दूसरे कौन से होते हैं, और साइकस जो है वो कौन सा है, वो तो जिम्नोस्पर्म्स है, उसमें तो स्पोरोफिटिक बॉडी भी होगी और स्पोरोफिटिक भी होगी और दूसरी भी होगी। तो ये होगा टू सेकंड का, ए का सेकंड। चलो यहाँ पे अब लिख लेते हैं, ए का क्या है सेकंड, और बी का क्या है ये थर्ड, थर्ड। सी का क्या है, फ्यूनेरिया का, फ्यूनेरिया क्या है डोमिनेंट, हाँ फोर्थ, और डी का है वन, जिसमें मेल और फीमेल रिड्यूस हो जाती है। तो ये है two three four one, two three four one, B answer है इसका, ठीक है। कुछ कुछ के लिखा है आज। चलो अब अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अब विजिबल हो गया था, चारों मैंने अलग अलग आपको बता दिए थे कि क्या क्या है। अब नेक्स्ट, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन था ना, स्टेटमेंट थोड़ी लंबी थी, इसीलिए आपको स्क्रीन में देखने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही होगी, है ना। चलो next, which of the following plant is monoecious? Monoecious बोला है, कौन सा प्लांट मोनोशियस है? कारी काराइस पपाया, कारा मर्चेंटिया, पॉलीमॉर्फा या साइकस क्रिमिनलिस्ट। यस बताओ, मोनेशियस कौन से होते हैं? मोनोशियस, मोनोशियस प्लांट्स कौन से होते हैं जो क्या बियर करते हैं? जो बियर करते हैं यूनिसेक्सुअल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन।
मतलब दोनों के दोनों कौन से, स्टेमन और कार्पल अलग अलग है, है ना, वही होते हैं मोनो। तो कौन सा है, क्या बोल रहे हैं? यस बताओ क्या होगा इसका करेक्ट ऑप्शन। कारास मैम कुछ कुचा से के लिखा है आज ये है वो, क्या लिखा है? जिसमें बोथ, जिसमें both male and female reproductive system present होता है, and female reproductive organ present होता है किसके अंदर? सेम इंडिविजुअल के अंदर, सेम इंडिविजुअल के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे कारा सही है ऑप्शन, क्योंकि कारा क्या है? ग्रीन एल्गे है, है ना, ग्रीन एल्गे है जो क्या होता है? मोनेशियस होता है। वेयर एज जो साइकस है, ये है साइकस है, ये तो जिम्नोस्पर्म है, है ना, इसमें तो अलग अलग होता है जिम्नोस्पर्म्स। और पपाया क्या है? ये एंजियोस्पर्म्स है, ये तो सीड बियरिंग है, एंजियोस्पर्म्स है। और मर्चेंटिया ब्रायोफाइटा है, ब्रायोफाइटा है, ठीक है। जो कारा है वो क्या है? ग्रीन एल्गे है। ये क्या करता है? फोटोसिंथेसिस करता है, है ना। कायरा, स्पायरोगायरा, ये सब क्या करते हैं? फोटोसिंथेसिस करते हैं, ठीक है। B is correct, very nice, very good बेटा, वेरी नाइस। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करो। स्ट्रॉबेरी और कॉर्न्स आर फाउंड इन स्ट्रॉबेरी। पहले कौन बताएगा स्ट्रॉबेरी क्या होता है? एक स्ट्रक्चर मैंने आपको बताया था, ये नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स में होता है। किसमें होता है? नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स में होता है, नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स में होता है। ये क्या करता है? स्पोर्स को प्रोटेक्ट करता है। कौन सी कंडीशन में? हार्श कंडीशन में, हार्श कंडीशन में। ये कैसे होता है? ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ये इसके अंदर स्पोर्स, ये स्टेम के एंड पे लगा होता है। एक स्टेम है, उसके एंड पे एक स्ट्रक्चर है जिसमें स्ट्रॉबेरी, जिसमें सारे स्पोर्स होते हैं और ये स्पोर्स को प्रोटेक्ट करता है। ये नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स में पाया जाता है, ठीक है। क्या बोल रहे हैं? Equistem, yes very good, ये very good. Equistem, equistem strobili are found at the end of the stem, stem के एंड पे होता है। लेकिन सैलिविना, पेट्रिस और मर्चेंटिया ये लैक करते हैं, इनके पास ये स्ट्रक्चर प्रेजेंट नहीं होता है। ये ये कैसा स्ट्रक्चर बनाते हैं? डेंस स्ट्रक्चर बनाते हैं, डेंस, ठीक है, क्लियर है। चलो next, floridean starch has structure similar to laminaria and cellulose, starch and cellulose, amylopectin and glycogen, mannitol या एल्गिन। यस, क्या पूछा है? स्टार्च का स्ट्रक्चर पूछा है, नहीं फ्लोरिडियन का स्ट्रक्चर पूछा है। किसका? फ्लोरिडियन स्ट्रक्चर।
बताओ कौन फ्लोरिडियन किसमें पाया जाता है, कौन से, आ, कौन सी एल्गी में? पहले तो ये बताओ ये किसका स्टोरेज फूड है, कौन सी एल्गी का? Yes, end of the stem में पाया जाता है। वेरी गुड बेटा, वेरी नाइस। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में ये बताओ कि जो फ्लोरेडियन स्टार्च है, फ्लोरेडियन स्टार्च किसका स्टोरेज फूड है, किसका स्टोरेज सब्सटेंस है, कौन स्टोर करता है? अमाइलोपैक्टिन और ग्लाइकोजन तो ठीक है, फ्लोरेडियन स्टार्च कहां पे स्टोर होता है? Yes, very good, red algae, red algae Rhodophyceae है ना। इसका स्ट्रक्चर बिल्कुल किसके जैसा दिखता है? अमाइलोपैक्टिन, अमाइलोपैक्टिन एंड ग्लाइकोजन, क्योंकि इसमें क्या होते हैं? पॉलीमर होता है, किसका? ग्लूकोज का, पॉलीमर ऑफ ग्लूकोज। यहाँ पे वन सिक्स में कौन सी लिंकेज होती है? ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होती है, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होती है, इसीलिए इनका स्ट्रक्चर क्या है? सिमिलर है। अमाइलोपैक्टिन, ग्लाइकोजन एंड ग्लूकोज का जो स्ट्रक्चर होता है वो क्या है? सिमिलर है, ठीक है। रेड एल्गी में स्टोर होता है। यस, वेरी नाइस। चलो next, genera like Selaginella and Salvinia produce two kind spores, such plants are known as. Selaginella और सैल्विनिया क्या प्रोड्यूस करते हैं? Two kinds, two kinds of spores produce करते हैं, two kinds of spores produce करते हैं। ऐसे प्लांट्स को क्या कहते हैं जो दो टाइप के स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं? यस, होमोस्पोरस, हेट्रोस्पोरस, होमोस्पोरस या हेट्रोस्पोरस, ये तो दोनों दो दो ऑप्शंस करेक्ट दे रखे हैं आपको। होमोस्पोर, होमोस्पोरस, ये सोरस होगा, होमोसोरस, हेट्रोसोरस और होमोसोरस। यस, जल्दी बताओ क्या होगा। आप जानते हैं on the basis of types of spores, कैसे स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं उस बेसिस पे हम दो टाइप्स के प्लांट्स में डिफ्रेंशिएट करते हैं। कौन कौन से? एक होता है होमोस्पोरस, एक होता है हेटेरोस्पोरस। हेटेरोस्पोरस, होमोस्पोरस जैसे टेरिडोफाइटा में सारे के सारे plants similar similar kind of spores produce करते हैं, काइंड ऑफ स्पोर्स, सारे स्पोर्स कैसे होते हैं? सिमिलर होते हैं, टेरिडोफाइटा में देखा है। हेटेरोस्पोर्स में क्या होता है? एक लार्ज होता है, लार्ज होता है जिसको हम क्या कहते हैं? मैक्रो, मैक्रोस्पोर कहते हैं, मैक मैक्रोस्पोर कहते हैं, और एक स्मॉल होता है जिसको माइक्रोस्पोर कहते हैं, है ना। क्या कहते हैं? एक को लार्ज को मैक्रो और स्मॉल को माइक्रो। ये हमें किसमें देखने को मिलता है? सिलेजिनेला और सैल्विनिया।
ठीक है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? Macro and micro, very good, heterospores. ठीक है, तो यहाँ पे जहाँ पे डिफरेंट काइंड ऑफ स्पोर्स पाए जाते हैं, मतलब एक का साइज छोटा है एक का बड़ा है, उसको हम हेटीरो, हेटीरो मतलब ही डिफरेंट होता है, स्पोरस मतलब स्पोर्स, स्पोर्स का फॉर्मेशन। और होमोस्पोरस कहाँ होता है? जो सेम सेम काइंड के, सिमिलर काइंड के स्पोर्स का क्या करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं। चलो next, match the column one with column two. Column one में दे रखा है स्पोरोफाइट, पैरासाइट्स, लाइकन, माइकोरिजा, और वहां दे रखा है symbiotic association of fungi with plant roots. Next दे रखा है decomposition of dead organic material. Next दे रखा है living on non living plants और एनिमल्स, लिव ऑन होगा, यहाँ होगा लिव ऑन लिविंग प्लांट्स और animals, symbiotic association with algae and fungi. Yes, जल्दी बताओ। सबसे पहले सेप्रोफाइट की बात करें तो सेप्रोफाइट कौन से होते हैं? सेप्रोफाइट मृतोपजीवी है ना, जो किस पे काम करते हैं? That derive their nutrition from dead organic material. तो ये क्या है? ए। स्पोरोफाइट क्या है? ए सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट है पैरासाइट। पैरासाइट कौन है? पैरासाइट कौन है? जो किसके ऊपर लिव कर रहे हैं? लिविंग प्लांट्स और एनिमल्स के ऊपर, है ना, वही तो होते हैं पैरासाइट। पैरासाइट्स कौन से होते हैं? जिसमें एक स्पीशीज को बेनिफिट होता है और दूसरे को क्या हो रहा है? हार्म हो रहा है। तो वो किसी होस्ट के ऊपर रहेंगे, होस्ट लिव, जो लिविंग प्लांट भी हो सकता है, लिविंग एनिमल भी हो सकता है, तो वो पैरासाइट है, थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट इज लाइकन्स। लाइकन्स क्या है? म्यूचुअल रिलेशनशिप, किस किस के बीच में? फंजाई और फंजाई और एल्गे, फोर्थ। माइकोरिजा क्या है? माइकोरिजा, माइकोरिजा क्या है? Symbiotic association with fungi with higher root plants, fungi with root plants, तो इसका वन होगा। तो टू थ्री फोर वन ये होगा, है ना, यही आंसर कर रहे हैं। ओ very nice Shivangi, very good, very nice Nikita Gupta, very good बेटा, करेक्ट है। Neelam very good, Ayesha very good, Banke Bihari very good, very nice. तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? D, two three four one. Clear है? चले आगे, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो, select correctly correctively written scientific name of mango which was first discovered by Carl Linnaeus. Carl Linnaeus ने इसको क्या किया था? डिस्कवर्ड किया था सबसे पहले। इसका साइंटिफिक नेम क्या है मैंगो का?
मैंगो का Mangifera indica Carl Linnaeus, Mangifera indicus Linnaeus, Mangifera indica या मैग्नीफेरा। यस, क्या है इसका करेक्ट ऑप्शन? जल्दी बताओ। Fungi with higher roots plants, very good. किसका नॉमन, बायनोमियल नॉमेनक्लेचर किसने दिया था? बायनोमियल नॉमेनक्लेचर किसने दिया था? कार्ल लीनस ने, है ना। बायनोमियल क्यों था? क्योंकि दो, एक स्पीशीज पाई जाती है इसमें और एक जीनस पाया जाता है। तो मैग्नीफेरा, मैग्नीफेरा इंडिका क्या है? मैग्नीफेरा इंडिका, ठीक है। चलो करेक्ट ऑप्शन इज, नहीं, इसमें पूछा है first describe by Carl Linnaeus. जब कार्ल लीनस ने इसको फर्स्ट डिस्क्राइब किया था तो इसका करेक्ट नेम क्या था? तो इसने अपने नाम के पीछे, इसने इस स्पीशीज के पीछे लीनन लगा दिया था। क्या लगा दिया था? लीनन। तो इसको मैग्नीफेरा इंडिका लीनन बोला जाता है, लेकिन बाद में क्या हो गया था, इसका जो ऑब्टेन्ड हुआ था नाम वो क्या था? मैग्नीफेरा इंडिका। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है इतनी बात? चलो नेक्स्ट। नहीं, इसने फर्स्ट डिस्क्राइब पूछा है, मैंने भी ध्यान नहीं दिया, फर्स्ट डिस्क्राइब पूछा है, ठीक है, बी होगा इसका करेक्ट ऑप्शन। फर्स्ट डिस्क्राइब पूछा है, क्लियर है। कार्ल लीनस ने किया था, इसीलिए इसको लीनन लास्ट में एल आई एन एन लिखते थे। और जो ये क्या था, इट इज अ फ्रूट, क्या था ये? फ्रूट था, जिसमें मैग्नीफेरा क्या शो कर रहा है? जीनस, और इंडिका क्या शो कर रही है? स्पीशीज। ठीक है, चलें आगे। यस, बी होगा, समझ आया क्यों बी होगा? चलो, which of the following pair is of unicellular algae? इनमें से कौन सा यूनिसेलुलर एल्गे है? Chlorella and spirulina, Laminaria and sargassum, Gonidium and gracilarid या एनाबेना या वॉल्वॉक्स। ग्लेसेरिया होगा ये, ग्रेसिलेरिया। चलो आई ए होगा, ठीक है। नेक्स्ट, कौन से यूनिसेलुलर है? यूनिसेलुलर एल्गी पूछा है। क्या बोल रहे हैं सब लोग? कॉलेरा एंड स्पायरोलिना, ओके। अगर मैं एनाबेना की बात करूं तो एनाबेना तो क्या है? एक साइनोबैक्टीरिया है ना, साइनोबैक्टीरिया है, ये तो मल्टी सेलुलर है।
वॉल्वॉक्स क्या है? वॉल्वॉक्स कॉलोनी में रहता है, लेकिन ये यूनिसेलुलर एल्गी है, ये यूनिसेलुलर है, है ना, ये यूनिसेलुलर एल्गी है। लेमिनेरिया एंड सरगासम की बात करें तो ये बहुत ही क्या है, मल्टी सेलुलर है, दोनों मल्टी सेलुलर है, ठीक है। और गोनेडियम और इसकी बात करें तो ये भी क्या है, मल्टी सेलुलर है, जबकि कॉलेरा और स्पायरोलिना क्या है, यूनिसेलुलर है। यहाँ कहाँ यूज करते हैं हम कॉलेरा का और स्पायरोलिना का? इसका मेडिसिनल यूज भी है। मैंने आपको मेडिसिनल, मैंने आपको इसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस भी बताया हुआ है एक बहुत अच्छे क्लास में, बहुत डिटेल में हमने इसका मेडिसिनल क्या पढ़ा हुआ है, इंपॉर्टेंस पढ़ा हुआ है। मैंने आपको कॉलेरा का बताया था कि लेके जाते हैं कॉलेरा को, है ना, किसके अपने साथ, इसमें रिच सोर्स ऑफ विटामिन होता है, विटामिन एंड मिनरल्स होते हैं, ये एंटीऑक्सीडेंट्स की तरह भी काम करते हैं कॉलेरा एंड स्पायरुलिना, ठीक है, are good source of vitamin and minerals. Yes, space algae भी बोलते हैं इसको, लेके जाते हैं ना साथ में। चलो, which of the following statement is incorrect? Morels and truffles are edible. Which of the following statement is incorrect? Morel and truffles are edible delicacies. Claviceps is a source of many alkaloids and LSD. Conidia are produced exogenously and ascospores endogenously. Yeast have filamentous bodies with long thread like hyphae. क्या पूछा आपसे? करेक्ट ऑप्शन पूछा है किसका, कि इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है। क्या पूछा है? इनकरेक्ट है। मोरल्स एंड ट्रफल्स ये तो इडेबल होते हैं, ये तो ठीक है क्योंकि ये मशरूम है ना, यही एक मशरूम है जो खाते हैं, मशरूम, यही एक मशरूम है जो क्या करते हो, खाते हो, है ना। Claviceps is a source of alkaloids, ठीक है, ये भी किसमें, कैल्विकल्स एल्कलॉइड्स है जो किसमें यूज करते हैं, मेडिकेशन में यूज करते हैं। एर्गोट, एर्गोट, एर्गोट एल्कलॉइड होता है ना, ergot alkaloids, alkaloids. Conidium are produced exogenously, exogenously produce होते हैं ये तो असेक्सुअल नॉन मोटाइल स्पोर्स हैं, और एक्वोस्पोर्स एंडोजेनसली होते हैं, ठीक है, इन, अंदर होते हैं, ये भी हमने पढ़ा हुआ है। लेकिन D filamentous body with long thread hyphae, hyphae, क्या यीस्ट के पास, क्या बताओ मुझे, यीस्ट के पास हाइफी प्रेजेंट होता है? ये तो नॉन फिलामेंटस बॉडी है, कैसी है? नॉन फिलामेंटस है, लेकिन यहाँ पे फिलामेंटस दे रखा है तो ये इनकरेक्ट है, ठीक है, डी वाला जो है वो इनकरेक्ट है। वेरी गुड। ये सीडोमाइसेलियम, सीडोमाइसेलियम होता है, उसमें हाइफी प्रेजेंट नहीं होती, नॉन फिलामेंटस बॉडी है उसकी, ठीक है, क्लियर है इतनी बात? चले आगे।
चलो next, Which one of the following plants show a very close relationship with a species of moth where none of the two can complete its life cycle without the other? क्या पूछा है इसमें से? ऐसा क्या बताना है आपको, एक ऐसा प्लांट बताना है, एक ऐसा प्लांट बताना है जिसका मोथ के साथ क्या है, बड़ा क्लोज रिलेशनशिप है, जिसके बिना इसकी साइकिल कंप्लीट नहीं हो सकती। आप ऑप्शन दे रखे हैं बनाना, यूका, हाइड्रिला या वियोला। यस, क्या कौन आएगा? मुनमुन कौन, ये कौन लिख रहा है? शिवांगी, क्या हुआ? मोथ का क्लोज रिलेशनशिप, क्लोज रिलेशनशिप किसके साथ है, कौन से प्लांट के साथ है? ये हमने एक, एक एग्जाम्पल पढ़ा था जब हम सिम्बायोटिक रिलेशनशिप पढ़ रहे थे। क्या पढ़ रहे थे? सिम या म्यूचुअल, सिम से अच्छा है म्यूचुअल लिख लो यहाँ, म्यूचुअल बेनिफ-, बेनिफिट प्लांट कौन सा है? मूथ के साथ यूका। मूथ, मोथ क्या करता है? मोथ को अपने लार्वा को, जब मोथ लार्वा प्रोड्यूस करता है तो वो लार्वा यूका के ओवेरियन ओवरीज में, ओवेरियन रीजन में, ओ ओवेरियन रीजन में डाल देता है। वो प्रोटेक्ट होते रहते हैं और उनको वहां पे क्या मिल जाता है? शेल्टर और फूड मिल जाता है। तो ये प्लांट इसको क्या प्रोवाइड कर रहा है? जगह प्रोवाइड कर रहा है। किसको? मोथ को। लेकिन ये अपना काम कैसे कराता है? मोथ से क्या कराएगा? ये पॉलिनेशन कराता है। क्या कराता है? पॉलिनेशन कराता है। Yes, Colepa urea, yes very good, yucca. Clear है इतनी बात? मैम मुनमुन, ओके मुनमुन, ओके। नाम क्या है आपका? शिवांगी को बताओ क्या नाम है। शिवांगी पूछ रही है आपका नाम क्या है। Deepak Tanwar, B is correct, very nice, very good बेटा। तो यूका प्लांट याद रखना, यूका का जो म्यूचुअल बेनिफिट, म्यूचुअल एसोसिएशन है किसके साथ है? मोथ के साथ है। वो उसको लार्वा, उसके लार्वा को रखने की जगह देता है और उसको क्या देता है? खाना देता है, जबकि वो उसके लिए क्या करता है? पॉलिनेशन करता है। ठीक है, next, plants which produce characteristics pneumatophores and show viviparous belong to Emophytes, halophytes, spermophytes, hydrophytes. Yes, क्या क्वेश्चन पूछा है आपसे? क्वेश्चन पूछा है वो प्लांट बताओ जो न्यू, न्यूमेटोफोर्स और वीवीपैरस से बिलोंग करता है। जो क्या न्यूमेटोफोर्स, न्यूमेटोफोर्स क्या होते हैं? कौन बताएगा न्यूमेटोफोर्स क्या होते हैं? अगर किसी ने नहीं बताया ना तो पिटाई होने वाली है इनकी। इतनी बार हम इस वर्ड को पढ़ चुके हैं, ये मॉडिफाइड है किसका? रूट्स का, जो क्या करता है? एब्जॉर्प्शन करता है।
है ना। शिवांगी को आज क्लियर करना है नेम, ओके। हाँ, हेलोफाइट्स में, हेलोफाइट्स क्या होते हैं? हेलोफाइट्स जो, जो हेलोफाइट्स प्लांट्स हैं उनके अंदर, उनके अंदर क्या होता है, वहां पे जो सॉइल होती है वो कहाँ ग्रो करते हैं, जहाँ सॉइल सॉल्ट रिच होती है, सॉल्ट रिच सॉइल होती है हेलोफाइट्स, है ना। तो उससे उनका जो एडेप्टेशन है किसमें, हाई सैलिनिटी में, हाई सैलिनिटी में रहने का जो एडेप्टेशन है वो यही है कि वो न्यूमेटोफोर्स को क्या करते हैं, मॉडिफाई करते हैं रूट्स को, ठीक है। ये वीवी पैरी कंडीशन भी शो करते हैं, वीवी पैरी, जिसमें सीड जर्मिनेशन होता है। सीड जर्मिनेशन कब होता है, जब प्लांट बॉडी के साथ ही रहता है। किसके रहता है, प्लांट बॉडी के साथ अटैच्ड रहता है, वीवी पैरी। तो हेलोफाइट्स कौन से होते हैं, जो वो प्लांट्स जो सॉल्ट रिच सॉइल में ग्रो करते हैं। स्पेशलाइज्ड रूट स्ट्रक्चर है ये, yes. Which one of the following statement is wrong? Agar agar is obtained from Gonidium and Gracilaria. Lamni, uh, Laminaria and Sargassum are used as food. Algae increase the level of dissolved oxygen in the intermediate environment. Algin is obtained from red algae and carrageen, uh, from brown algae. Yes, ये बताओ इसमें से एक wrong option पूछा आपसे, wrong statement पूछी है. Which statement is wrong? Agar agar is obtained from Gonidium and Gracilaria, ये तो करेक्ट है, है ना, करेक्ट है ना। ग्रेसिलेरिया और गोनेडियम से ही अगर अगर वो होता है, ऑब्टेन्ड होता है, जो जेल होता है। अगर अगर क्या है, एक जेलिंग एजेंट है, जेल एजेंट है, जो हम कहाँ यूज करते हैं, माइक्रोबायोलॉजी में यूज करते हैं। ये कहाँ से, रेड एल्गी से ऑब्टेन्ड हो रहा है, ठीक है। Laminaria and Sargassum are used as food, food की तरह यूज होता है, फूड की तरह यूज होता है बी वाला, ये भी करेक्ट है। कहाँ से ऑब्टेन्ड होता है, ब्राउन एल्गी से, ब्राउन एल्गी से, है ना। Algae increase the level of dissolved oxygen in the intermediate, dissolved oxygen, algae क्या करता है, एल्गी ग्रीन फोटोसिंथेटिक एनिमल भी है, मतलब क्या रिलीज करेगा, O2 भी रिलीज करेगा, किसमें, एनवायरनमेंट में, तो ये इंक्रीज भी कर सकता है लेवल को, ये भी ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन दे रखा है algin is obtained from red algae and carrageen is obtained from brown algae, ये गलत है। क्यों गलत है ये, कोई बताएगा क्यों गलत है ये? ये तो बता दिया सबने कि गलत है। पृथ्वी ग्रह पर से शिवांगी जी, क्या हो गया बेटा? ये बताओ मुझे डी ऑप्शन क्यों गलत है, डी इज रॉन्ग क्यों, डी रॉन्ग क्यों है? Algin obtained from brown algae, yes, algin जो है वो कहां से ऑब्टेन्ड होता है, ब्राउन एल्गी से, उसके सेल वॉल से, ब्राउन एल्गी की सेल वॉल से।
ये क्या है? कि इमल्सिफाइंग एजेंट है। कौन सा? एल्गिन। और कैरागिन कहां से होता है? रेड एल्गी से होता है। कैरागिन रेड एल्गी से होता है। क्लियर है? दोनों चीजें क्लियर हो गई। आपको पता है ये जो एल्गिन है वो ब्राउन से होता है, वो से, उसकी सेल वॉल से ऑब्टेन किया जाता है, और ये इमल्सीफायर एजेंट है, एक इमल्सीफाइंग एजेंट है, ठीक है। जबकि जो कैरागिन है वो कहां से ऑब्टेन्ड होता है? रेड एल्गी से ऑब्टेन्ड होता है, ठीक है। इसीलिए डी ऑप्शन इज यस, बता दिया Banke Bihari, very good, very nice, मिल गया था मुझे आपका answer, very good. Next, the primitive prokaryotes responsible for the production of biogas from the dung of ruminants animal include the halophiles, thermoacidophiles, methanogens या यूबैक्टीरिया। क्या पूछा है? जो प्रिमिटिव प्रोकैरियोट्स थे, मतलब Bacteria, एक्सक्यूज मी, जो क्या था प्रोकैरियोट्स थे, किसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे? बायोगैस के प्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल थे, बायोगैस के प्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल थे। वो बायोगैस कहाँ से, कहाँ से ऑब्टेन करते थे? रूमिनेंट्स के डंग से, रूमिनेंट्स के डंग से, रूमिनेंट एनिमल्स के डंग से। वो कौन से, कौन से प्रोकैरियोट्स हैं? यस जोया, वेरी नाइस बेटा, very nice. Shivangi very good, Neelam very good, Banke Bihari very good, very nice, Shivangi Nabam very good, Sudha Thakur very nice, very nice, Nikita Gupta, Deepak Tanwar very good, methanogens, yes correct. Methanogens कौन से होते हैं? जो रूमिनेंट्स एनिमल्स के किस में रहते हैं? गट में रहते हैं। और ये क्या करते हैं, क्या प्रोड्यूस करते हैं? मीथेन गैस प्रोड्यूस करते हैं। तभी तो इनके डंग से हम क्या प्रोड्यूस करते हैं? बायोगैस बनाते हैं, ठीक है, क्लियर है? चलें आगे, चलो next. Which of the following is responsible for peat formation? ये भी हमने पढ़ा था, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? ये जब मैंने, जब हम क्वेश्चन कर रहे थे ना Plant Kingdom वाले चैप्टर जब हमने क्लियर किया था, तो जब हम क्वेश्चन कर रहे थे तो पीट फॉर्मेशन का क्वेश्चन आया था, तो मैंने आपको बताया था ये कई बार पेपर में भी पूछा जाता है। Marchantia, Riccia, Funaria, sphagnum, sphagnum, yes बताओ कौन पीट फॉर्मेशन में हेल्प करता है? पीट फॉर्मेशन, पीट क्या होता है? पीट होता क्या है? कौन बताएगा पीट क्या होता है? या आपकी वीडियो से देखा? ओके बांके बिहारी, ओके। क्या होता है? जो डेड और डिकेड ऑर्गेनिक मैटर होता है वो किसका फॉर्मेशन करता है? ऑर्गेनिक मैटर होता है वो क्या बनाता है? पीट बनाता है, है ना, पीट बनाता है। वो स्लोली स्लोली डिग्रेड होता रहता है और किसका फॉर्मेशन करता है? पीट का फॉर्मेशन करता है। तो कौन सा है? मर्चेंटिया, रीसिया, फ्यूनेरिया या स्वैग्नम? यस जल्दी बताओ। डी स्वैग्नम, ठीक है। ये किस, क्या है? ये एक मॉस है, मॉस, पीट मॉस भी बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? Peat moss. चलो next, an anoxygenic photosynthesis is characteristic of Rhodospirillum, Spirogyra, Chlamydomonas alba. इसमें बोला है एनऑक्सी, एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस, जिसमें क्या होता है? एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस में क्या होता है? कौन बताएगा? एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस में क्या होता है? जहां पे नॉन ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस होती है, नॉन ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस होती है, मतलब कि पानी जो है, पानी से इसमें O2 प्रोड्यूस नहीं होता। यहाँ पे क्या होता है? सल्फर Bacteria होता है, H2S चाहिए होता है इसको, sulphur bacteria, violet sulphur bacteria, H2S, ठीक है। स्पाइरोगायरा, क्लेमाडोडोमोनास अल्वा, तीनों के तीनों क्या है? ग्रीन एल्गे हैं। तो ये क्या करेंगे? फोटोसिंथेसिस करेंगे, और फोटोसिंथेसिस करेंगे तो क्या रिलीज होगा? ऑक्सीजन रिलीज होगा। तो ये तो एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस नहीं करते, वेयर एज जो रोडोस्पायरलम है वो क्या करता है? एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस करता है, ठीक है। क्लियर है? डन। चलो नेक्स्ट, ये बेसिकली बैक्टीरियाज ही परफॉर्म करते हैं, ठीक है, नॉन सल्फर Bacteria जो होते हैं या purple sulphur bacteria. Male gametophyte with least number of cell is present in, वो बताओ जिसमें बहुत कम least number of male gametophyte पाया जाता है। पेट्रिस, फ्यूनेरिया, लीलियम या पाइनस, जिसमें लीस्ट नंबर, सबसे कम नंबर किसका पाया जाता है? मेल गैमेटोफाइट का पाया जाता है। यस बताओ क्या होगा इसका आंसर? पेट्रिस, फ्यूनेरिया, लीलियम या पाइनस। ये जो, जो कौन होते हैं? एंजियोस्पर्म्स होते हैं, एंजियोस्पर्म्स। उसका अभी देखा आपने, जो मेल गैमेटोफाइट होता है वो रिड्यूस हो जाता है, मेल और फीमेल गैमेटोफाइट क्या हो जाते हैं? रिड्यूस्ड हो जाते हैं, इज हाईली रिड्यूस्ड। यहाँ पे एक थ्री सेल स्ट्रक्चर्ड होता है, थ्री सेल स्ट्रक्चर होता है।
जबकि जो थैलोफाइटा होते हैं, थैलोफाइटा वहां पे क्या होता है, गैमेटोफाइट जनरेशन किस पे डिपेंड करती है, स्पोरोफाइट पे। तो वहां पे मेल का नंबर कम नहीं होता है ना, क्योंकि फुनेरिया में भी ऐसा नहीं होता, क्योंकि ये ब्रायोफाइट्स है, इसमें भी नहीं होता, पेट्रिस में भी नहीं होता, पाइनस में भी नहीं होता। ये किस में होता है, लीलियम में होता है, जो एंजियोस्पर्म है, एंजियोस्पर्म है। इसमें सबसे ज्यादा रिड्यूस्ड हो जाते हैं मेल गैमेटोफाइट। ठीक है, क्लियर है? लीलियम होगा बेटा इसका correct option. Which one of the following fungi contains hallucinogens? Marcella esculenta, Amanita muscaria, Neurospora sp या सिलागो एसपी। यस, कौन सा हेलो हेलोसिनोजेंस है? हेलोसिनोजेंस कौन होते हैं? हेलोसिनोजेंस जो क्या करते हैं, हेलोसिनेशन करते हैं। क्या करते हैं? हेलोसिनेशन करते हैं, हेलोसिनेशन करते हैं। हेलोसिनेशन क्या होता है, कौन बताएगा? शिवांगी कह रही है बी। बी क्या है? आ अमेंशिया मस्कैरिस, मस्कैरिया। ओके, पहले मेरे को बताओ हेलोसिनोजन क्या होता है? हेलोसिनोजन होता क्या है? ये एक साइकोएक्टिव, साइकोएक्टिव एजेंट है। क्या है? साइकोएक्टिव एजेंट है, साइकोएक्टिव एजेंट है। ये क्या करता है? न्यूरॉन को, न्यूरॉन्स एक्टिविटी को एक्टिवेट करता है। ठीक है, ये क्या प्रोड्यूस करता है? टॉक्सिक एल्कलॉइड प्रोड्यूस करता है, एल्कलॉइड जो क्या करता है, एसिटाइल कोलाइन के साथ बाइंड कर जाता है। ठीक है, तो इसकी वजह से क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, न्यूरॉन्स की, न्यूरॉन्स को क्या हो सकता है, उसका जो कंट्रोल है, फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी है, वो खत्म भी हो सकती है। ठीक है, तो ये क्या है, अमेंटिया मस्कैरिया, जो क्या है, एक हेलो, हेलोसिनोजन है। चलो next, which one of the following shows isogamy with non flagellated gametes? इसमें से कौन सा शो कर रहा है आइसोगैमी और किसके साथ, नॉन फ्लैजिलेटेड गैमीट्स के साथ। यस, बताओ क्या होगा इसका करेक्ट ऑप्शन? क्या बोला है? आइसोगैमी। आइसोगैमी क्या होती है? Isogamy, isogamy is fusion of gametes. कौन से गैमीट्स का फ्यूजन? जिसमें, जिसका मॉर्फोलॉजिकल और फिजियोलॉजी, मॉर्फोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल वो क्या है, सिमिलर है।
ये क्या है? मॉर्फोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल क्या है? सिमिलर है। और एनाइसोगैमी क्या होती है? जहां पे डिफरेंस होता है, दोनों में डिफरेंस होता है, ठीक है। जो आपको पता है जो स्पायरोगायरा है, स्पायरोगायरा उसका रिप्रोडक्शन कैसा होता है? सेक्सुअल होता है। और कैसा होता है? कॉन्जुगेशन से होता है, कॉन्जुगेशन, ठीक है। वहां पे आपको क्या मिलेंगे? आइसोगैमी, सेम गैमीट्स मिलेंगे लेकिन नॉन फ्लैजिलेटेड मिलेंगे, ठीक है। एक्सोकार्पस में कौन से होते हैं? फ्लैजिलेटेड होते हैं। यहाँ पे याद रखना, एक्सो एक्सोकार्पस की बात करा जाए तो वहां पे फ्लैजिलेटेड होते हैं, ठीक है। यहाँ पे हैप्लॉइड और डिप्लॉइड दोनों बायफ्लैजिलेटेड होते हैं, दो फ्लैजिला प्रेजेंट होता है इनके उसमें, ठीक है। यहाँ पे अल्थोरिक्स भी फ्लैजिलेटेड होता है, ये ग्रीन एल्गी है, ये भी फ्लैजिलेटेड है लेकिन ये असेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है, ठीक है। सरगैसम जिस कहाँ से मिलता है? ब्राउन एल्गी से। ये क्या होते हैं? फ्री फ्लोटिंग होते हैं, तो इनके पास भी क्या होता है? फ्लैजिला प्रेजेंट होता है। क्लियर है? चलो next, Which of the following is not correctly matched for the organism and its cell wall degrading enzyme? Fungi chitinase, bacteria lysozyme, plant cell cellulase, algae methylase. Yes, ये तो सभी बता देंगे। फंजाई जो है उसके लिए कौन सा एंजाइम चाहिए होता है? काइटिनेज चाहिए होता है, ठीक है। Bacteria के लिए कौन सा चाहिए होता है? लाइसोजाइमेज चाहिए होता है। प्लांट सेल के लिए कौन सा चाहिए होता है? सेलुलेज चाहिए होता है, है ना। एल्गी के लिए कौन सा चाहिए होता है बताओ, कौन सा? एल्गी की सेल वॉल बनी किससे होती है? किससे बनी होती है? ये तो या तो ये काइटिनेज भी कर सकता है, काइटिनेज भी कर सकता है, और और कौन कर सकता है? ये लाइसोजाइमेज भी कर सकता है, लाइसोजाइमेज, पैक्टिनेज भी कर सकता है, पैक्टिन की बनी होती है ना, और बीटा ग्लूकोरोनिडेज लैमनेरिन की भी बनी होती है, लैमने लैमनेरिएज भी कर सकता है, लेकिन मिथाइलेज तो नहीं कर सकता, है ना। Methylase is incorrect. Very nice, very good. Banke Bihari very good, Neelam very good, Zoya very good, Nabam very good, Sudha Thakur very good, Nikita Gupta very good, very nice. D incorrect है। Deepak Tanwar very good, very nice. चलो।
Next, read the following statements A to D and answer the following question. In liverworts, mosses and ferns, gametophytes are living, free living. Gymnosperms and some ferns are heterosporous. Sexual reproduction in Focus, Fucus, Volvox and Albugo is oogamous. Both Pinus and Marchantia are dioecious. क्या बोला आपको इसमें से बताना है कि how many statements are correct. तो सबसे पहले अगर हम बात करें किसकी, सबसे पहले अगर हम बात करें लिवरवुड्स की, लिवरवुड्स की, मॉजेस, फर्न्स, ये सब क्या है, इंडिपेंडेंट है, ये फ्री लिविंग है, इंडिपेंडेंट है, फ्री लिमिट है, क्योंकि इनका गेमेटोफाइट कैसे है, फ्री लिविंग है, तो ये तो सही है। Gymnosperms and sperms are they hetero heterosporous, मतलब इनके जो स्पोर्स है वो डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, spores are spores are different types, ये भी ठीक है क्योंकि फर्न्स में डिफरेंट टाइप्स के स्पोर्स पाए जाते हैं, अभी मैंने आपको बताया एक बड़ा होता है एक छोटा होता है। Sexual reproduction in Fucus, Volvox and Albugo is oogamous. Albugo में, एल्बोगो में ओगैमस होता है, ओगैमस मतलब जो मेल गैमीट होता है वो क्या है, छोटा है, और फीमेल गैमीट क्या है, बड़ी है। फीमेल गैमीट क्या है, बड़ी है। फीमेल गैमीट कैसा होता है, कैसी होगी, नॉन फ्लैजिलेट होगी, नॉन फ्लैजिलेट होगी, और मेल वाला क्या होगा, फ्लैजिलेट होगा। Both Pinus Marchantia are dioecious. Pinus नहीं नहीं, पाइनस तो क्या है, मोनेशियस है, और मर्चेंटिया क्या है, डायोशियस है। ये वाला तो गलत है, ऊपर वाले तीनों सही है। थ्री स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, इतनी बात क्लियर है, थ्री स्टेटमेंट्स आर करेक्ट। यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, स्टेटमेंट्स पूछी थी कि कौन कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, कौन कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। सी मैम मेरा नाम नहीं लिया क्यों, आयशा, ओके बेटा, three, very good, very nice. Nikita Gupta B कह रही है, अच्छा वो पहले का कह रहे थे। शिवांगी ने बोला थ्री, ओके। सुधा ठाकुर कह रही है डी, दीपक तनवर कह रहे हैं डी, वेरी नाइस। नीलम कह रही है डी, वेरी गुड। तो तीनों स्टेटमेंट्स आपको समझ में आ गया कि कैसे करेक्ट है। सबसे पहले अगर हम लिवरवुड्स की बात करें तो उसमें क्या, वो इंडिपेंडेंट है, वहाँ वो उसका जो गेमेटोफाइट्स है वो कैसा है, इंडिपेंडेंट है, फ्री लिविंग है। जिम्नोस्पर्म्स और स्पर्म्स क्या हेट्रोस्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं, डिफरेंट काइंड के स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं, एक लार्ज होता है एक स्मॉल होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फोकस, वॉल्वॉक्स और एल एल्बर्गो में कौन सी होती है, ऊगैमस होती है, जिसमें नॉन फ्लैजिलेट वाला कौन होता है, फीमेल होता है, और फ्लैजिलेट वाला कौन होता है, मेल होता है। चलो नेक्स्ट।
Select the correct, नहीं करेक्ट थोड़ी, select the wrong statement. Chlamydomonas exhibit both isogamy and anisogamy and Fucus show zoogamy. Isogametes are similar in structure, function and behavior. Anisogametes differ either in structure, function and behavior. In oomycetes, female gametes is, is smaller and oomycetes में female gametes is smaller and motile and while male gamete is larger and non-motile. Yes, क्या होगा इसका करेक्ट ऑप्शन? अभी तो मैंने आपको बताया, सारे इसका आंसर सही करेंगे क्योंकि अभी अभी हमने ये डिस्कस किया है क्वेश्चन कौन सा, कि isogametes are similar in structure, wrong statement पूछा है, and isogametes differ in structure and function, ये ठीक है। आइसोगैमीट्स सिमिलर इन स्ट्रक्चर ठीक है। क्लेमाडोडोमिनास एग्जिबिट बोथ आइसोगैमी और एनाइसोगैमी ठीक है, और फ्यू, फ्यूकस तो जूगैमी शो करती है, ये भी ठीक है। अब क्या पूछा है, in oomycetes female gamete is smaller. अभी मैंने आपको अभी अभी बिल्कुल पिछले क्वेश्चन में, पिछले क्वेश्चन में अभी अभी मैंने आपको ये लिखा था, ऊगैमी में क्या होता है, मेल गैमीट और फीमेल गैमीट। फीमेल गैमीट क्या होती है, लार्जर होती है, और कौन सी होती है, नॉन फ्लैजिलेट होती है, जबकि मेल गैमीट क्या होता है, डी होगा। सभी आंसर सही कर रहे हैं, very nice, very good, very good बेटा, D is correct. Ma'am comments देखो, ओके। आयशा मुनमुन चुप होकर पढ़ रही है, ओके, चुप होके नहीं पढ़ना, अभी तो, अभी तो क्लास में क्या करना है, इंटरैक्ट करना है, क्योंकि इंटरैक्शन का टाइम है। मैम को जो Plant Kingdom पूरा समझाना था वो आपको समझ में आ गया, अब हम उससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं वो डिस्कस कर रहे हैं, तो आपको आंसर देना है मुनमुन, ठीक है, बैठना नहीं है, नहीं तो पता नहीं चलेगा कि गलती कहाँ पे हो रही है। शिवांगी को मस्ती करनी है आज, ओके। दीपक तनवर, ओके। जोया क्या कह रहे हो, निकिता गुप्ता कह रही है डी, वेरी गुड। शिवांगी कह रही है D, very good. Deepak Tanwar कह रहे हैं डी, वेरी नाइस। नीलम कह रही है D, very good. Zoya D, very good. Ayesha देख रही हूँ बेटा comments. Nabam D, very good. Sudha Thakur D, very nice. Ayesha कह रही है डी, बांके बिहारी कह रही है डी। शिवांगी को बोरिंग लग रही है, ये नहीं कि क्वेश्चन मिल रहे हैं इतने सारे, है ना। यही कहीं ये मुनमुन जीएस क्रेजी तो नहीं है, crazy world, crazy world. Good morning. देखो निशा आ गई, निशा ने एंट्री मार दी है, चलो सारे क्लैप करो उसके लिए, उसने एंट्री मार दी है। Megasporangium is equivalent to ovule, embryo sac, fruits या न्यूसेलस। यस, क्या पूछा है, मेगास्पोरेंजियम किसके इक्विवेलेंट है, किसके इक्विवेलेंट है मेगास्पोरेंजियम, कहां पे प्रेजेंट होता है मेगास्पोरेंजियम?
जो ओव्यूल होता है, ओव्यूल उसके अंदर क्या है? ओव्यूल किसके अंदर है? सॉरी, ओवरी के अंदर क्या है? ओव्यूल है। दैट अटैच टू प्लेसेंटा, ये किससे अटैच है? प्लेसेंटा से। ये क्या है आपकी? ओवरी है। ये क्या है? ओव्यूल है। यहाँ पे क्या है? ये सैक है, ये सिंगल एम्ब्रियो सैक होता है, एम्ब्रियो, जिससे क्या बनता है? मेगास्पोर बनता है, मेगास्पोर बनता है, है ना। इससे ही तो मेगास्पोर बनता है जब इसमें डिवीजन होती है एम्ब्रियो सैक में, है ना। लेकिन ये किसके इक्विवेलेंट है? ये पूरा ओव्यूल के इक्विवेलेंट है। किसके इक्विवेलेंट है? ओव्यूल के इक्विवेलेंट है, है ना। ओव्यूल, ओव्यूल, एम्ब्रियो सैक नहीं बेटा, ओव्यूल होगा, ठीक है। वो एम्ब्रियो सैक में तो डिवीजन होने के बाद मेगास्पोरेंजियम बनता है, लेकिन पूरा का पूरा इक्विवेलेंट किसके है? ओव्यूल के। बट क्लास को इंटरेस्टिंग भी रखने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हाँ वेरी गुड। आज तो मैम फुल मूड में हो, ब्रेकफास्ट किया है, बैठे हो। मेरे ख्याल से तुम ब्रेकफास्ट करके बैठे हो, है ना? क्या कहते हो, करके आए हो ब्रेकफास्ट कि नहीं करके आए हो? चलो next question, monoecious plants of Chara shows occurrence of, क्या बोलता है वो? मोनोशियस प्लांट जो है कौन सा? चारा, किसका अकरेंस है? Upper oogonium and lower antheridium on the same plant, antheridophore या archegonophore on the same plant, या stamen and carpel on the same plant, या अपर एंथ्रीडियम और लोअर ओगियम ओ oogonium on the same plant. तो चारा क्या है? ये ग्रीन एल्गे है, सबको पता है। कैसा है? मल्टी सेलुलर है। क्या है? मल्टी सेलुलर है। ये क्या रिप्रोड्यूस कैसे करता है? रिप्रोड्यूस करता है बोथ सेक्सुअल और असेक्सुअल। असेक्सुअल कैसे? वेजिटेटिव मोड से। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो चारा होता है वो कैसे रिप्रोड्यूस करता है? Oogamous, oogamous type. Male sex organ कैसा है? मेल सेक्स ऑर्गन कैसा होगा इसमें? छोटा होगा। और फीमेल वाला कैसा होगा? बड़ा होगा, है ना। यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों किस में डेवलप हो रहे हैं? एक तो सेम प्लांट में, क्योंकि मोनोशियस है, सेम प्लांट में हो रहे हैं, ठीक है। ऊपर वाला उगोनियम होगा और लोअर वाला एंथ्रीडियम होगा ऑन द सेम प्लांट। क्या होगा? ऊपर वाला, अपर वाला उगोनियम है और नीचे वाला एंथ्रीडियम है ऑन द सेम प्लांट, ठीक है। क्लियर है?
चलो नेक्स्ट देखो, ये तो सभी बताएंगे, इसका आंसर सभी बताएंगे, मैम नहीं बताएगी क्योंकि ये नाइट्रोजन फिक्सिंग Bacteria पता नहीं कितनी बार पढ़ा होगा। Nitrogen fixing bacteria associate with azolla in rice field is Frankia, telepathic, spirulina, Anabaena. Yes, फटाफट से बताओ इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है। Oogonium female, antheridium male. Yes, और lower antheridium. Yes, very good, very nice. चलो मैंने पूछा नाइट्रोजन फिक्सिंग Bacteria बताओ, नाइट्रोजन फिक्सिंग Bacteria किसके साथ एसोसिएट हो रहा है? एजोला के साथ। सभी इसका आंसर देंगे, मैम नहीं देगी। Nitrogen fixing microbe associate with azolla in rice fields. मैं नहीं दूंगी इसका आंसर, आप ही दोगे। और आंसर आ रहा है, क्या आंसर दिया है बच्चों ने? Anabaena, Anabaena azolla. Very nice, very nice, very good, very nice. Cyanobacteria, Anabaena, cyanobacteria किसके साथ एसोसिएट होता है? एजोला। ठीक है, very good, very good. Anabaena dope shop, Anabaena, Anabaena dope shop मारिया करो, वो वाला गाना गा रही है हनी सिंह का, इसी को लेके हो। चलो next, which of the following, आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन पूछ रहा है which of the following is a correct statement. Antheridophores and archegonophores are present in pteridophyte. Origin of seed habit can be traced in pteridophyte. Pteridophyte gametophyte has protonema and leafy stage in gymnosperms. Female gametophyte is free living. Yes, क्या पूछा आपसे इसमें क्वेश्चन में? आंसर क्वेश्चन पूछा है जो स्टेटमेंट बतानी है, करेक्ट स्टेटमेंट। ठीक है, चलो बताओ। एंथ्रीडोफोर्स और आर्चिगोनोफोर्स आर प्रेजेंट इन टेरिडोफाइट। तो जो सीड का ओरिजिन होता है टेरिडोफाइट्स में, वो ये तो सही लग रहा है मेरे को, करेक्ट लग रहा है। एंथ्रीडोफोर्स और आर्चिगोनोफोर्स नहीं, जो गैमेटोफाइट स्टेज होती है वो तो इसकी प्रोथैलस होती है, प्रोथैलस होती है मतलब फ्री लिविंग होती है, फ्री लिविंग होती है, फ्री लिविंग होती है। तो यहाँ तो गैमेटोफाइट की स्टेज नहीं होती इसमें, आर्चिगोनोफोर्स और नहीं प्रेजेंट होती इसमें। Seed habit can be traced in pteridophyte, नहीं, गैमेटोफिटिक स्टेज होती है, ये भी गलत है। उसकी स्टेज कौन सी होती है? गैमेटोफिटिक होती है, फ्री लिविंग होती है, ओरिजिन ऑफ सीड उसमें होता नहीं है। ठीक है, ये किसमें पाया जाता है? ये लिवर वुड्स में पाया जाता है, लिवर वुड्स में, मर्चेंटिया में।
ठीक है, they are not present in pteridophytes, pteridophytes में नहीं होता ये। Pteridophyte gametophores has a protonema and leafy stage, किसमें होती है? लीफी स्टेज किसमें होती है? टेरिडोफाइटा में तो नहीं होती, जल्दी बताओ। स्पोरोफिटिक स्टेज होती है उसमें तो। जिम्नोस्पर्म, ये इसका डी होगा। In gymnosperm female gametophyte is free living. कौन सा ऑप्शन? ये वाला ऑप्शन करेक्ट है। फ्री लिविंग थोड़ी होती है, कौन सी होती है? जिम्नोस्पर्म्स में गेमेटोफाइट की स्टेज कौन सी होती है? अटैच्ड होती है, फ्री लिविंग थोड़ी होती है। गलत है ये वाला। B is correct, very nice, सभी ने बी सही दिया था, very good very good. Bryophyta में होता है वो, वेरी नाइस बेटा, वेरी गुड। चलो आज के लिए हम इतने ही क्वेश्चंस करेंगे, अब हम नेक्स्ट क्लास में कुछ मोर क्वेश्चंस लेके आएंगे, ठीक है। आज के लिए हम इतने क्वेश्चंस करेंगे, नेक्स्ट क्लास में इसी से ही रिलेटेड कुछ और क्वेश्चंस भी करेंगे, ठीक है, इसी क्लास से रिलेटेड, और साथ के साथ सेल बायोलॉजी के क्वेश्चन करेंगे। किसके करेंगे? सेल बायोलॉजी के क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। क्लियर है सबको? अच्छा, आज पूरा टाइम लेके बैठी है। आज हम नेक्स्ट, अब हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे कौन से सेल बायोलॉजी के क्वेश्चन और कुछ और क्वेश्चंस किसके, क्लासिफिकेशन के, ठीक है। अभी तो पिक्चर बाकी है। Okay okay, nice session, thank you. Okay Shivangi, चलो कल कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। क्लियर है? फिजियोलॉजी पूछ रहा है अभी मैम, फिजियोलॉजी कब कराओगे बांके बिहारी? बेटा ह्यूमन फिजियोलॉजी और प्लांट फिजियोलॉजी तो दोनों ही कर ली हमने, आपने नहीं देखी लास्ट क्लास में? लास्ट क्लास नहीं देखी क्या? जल्दी बताओ, लास्ट क्लास नहीं देखी? चलो बाय बाय, लास्ट क्लास देख लेना, क्लास अच्छी थी। ओके थैंक यू। हाँ जी बोलो शिवांगी, जल्दी जल्दी बोलो, क्या हुआ, क्या बोल रहे हो मैम को? आपने नहीं देखी? ओके, तो लास्ट दो क्लासेस में हमने फिजियोलॉजी वाला पार्ट ही कवर किया है बांके बिहारी, ठीक है। उसमें हमने फिजियोलॉजी के, हाँ रिवीजन ही करी है, उसके क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट करे हैं, ठीक है। ओके ओके, आज सब मुनमुन को बाय कर रहे हैं क्योंकि सबको मुनमुन न्यू स्टूडेंट दिख रही है क्लास में। हाँ बोलो निशा, बोलो दीपक तनवर, अच्छा ये लोग लाइक नहीं करते हैं तो शिवांगी को बहुत प्रॉब्लम है, हैं? निशा कह रही है I love you, okay love you too बेटा। चलो डन। कोई और बात किसी को करनी हो तो कर लो जल्दी से फटाफट से, ठीक है। तो हाँ, उसका correct option origin of seed है, वो किसमें देखा गया है, किसमें, टेरिडोफाइट्स में। चलो मुनमुन गर्ल है या बॉय है ये नहीं पता है, ठीक है। तो चलो अब कल की क्लास में आएगी मुनमुन, तो सबसे पहले उससे यही पूछेंगे कि मुनमुन तुम गर्ल हो कि बॉय हो, ठीक है। सबका कंफ्यूजन दूर कर दो। चलो okay, bye bye, take care, have a nice day. कल मिलते हैं सेम टाइम, ठीक है। चलो bye bye, thank you, okay.